ससुराल शादी में शरीक होने आए जवाई को ऑटो रिक्शा ने मारी टक्कर, इलाज के दौरान मौत। जीवाणा भीनमाल स्टेट हाईवे पर तालियाना के पास तेज गति से आ रहे ऑटो रिक्शा ने दो युवकों को टक्कर मार दी, जिससे एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। प्राप्त जानकारी के अनुसार तालियाना निवासी हीराराम पुत्र जवाराम मेघवाल उम्र चौबीस वर्ष व उनके बहनोई मांगीलाल पुत्र उदाराम मेघवाल उम्र इकतीस वर्ष निवासी जूना मीठा खेड़ा जिला बालोतरा को एक लापरवाही पूर्वक चलाते ऑटो रिक्शा ने दोनों युवकों को चपेट में ले लिया। इस दौरान जूना मीठा खेड़ा निवासी मांगीलाल गंभीर घायल हो गया, जिसको जीवाना के जीवन जीवाना अस्पताल में प्राथमिक उपचार के बाद जोधपुर रेफर किया गया। जोधपुर अस्पताल पहुंचने पर मांगीलाल को मृत घोषित कर दिया, जिस पर परिजनों ने शव को सायला के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की मोर्चरी में लाया और परिजनों की रिपोर्ट पर मामला दर्ज कर डॉक्टरों द्वारा पोस्टमार्टम किया गया। परिजनों के अनुसार घायल युवक को इलाज के लिए जोधपुर ले जाया गया, लेकिन हॉस्पिटल पहुंचने तक युवक ने दम तोड़ दिया था। वहीं पुलिस ने ऑटो रिक्शा ड्राइवर के विरुद्ध मामला दर्ज कर लिया है। परिवार का बुझा सिराग। बता दें कि युवक मांगीलाल अपने साले हीराराम की शादी को लेकर तालियाना आया हुआ था। हीराराम व उनका बहनोई मांगीलाल सड़क किनारे आ रहे थे। इस दौरान पीछे से लापरवाही पूर्वक ऑटो रिक्शा चालक ने दोनों युवकों को चपेट में ले लिया था, जिससे हीराराम को हल्की चोट लगी। वहीं उनके बहनोई मांगीलाल ऑटो रिक्शा की चपेट में आने से गंभीर घायल हो गए व सिर में चोटें पहुंची, जिससे परिवार का एकमात्र युवक की मृत्यु हो गई। परिजनों के अनुसार मांगीलाल इकलौता पुत्र ही था, जो अपने बूढ़े पिता का सहारा था। वहीं मृतक की मां का करीब 20 साल पहले देहावसान हो चुका है। मृतक युवक मांगीलाल के दो पुत्र व दो मासूम पुत्रियां हैं। दुखों का टूटा पहाड़। बालोतरा जिले के जूना मीठा खेड़ा निवासी उदाराम पर दुखों का पहाड़ गिर पड़ा है। उनका इकलौता सहारा भी ईश्वर ने छीन लिया है। खुशी बदली गम में। बता दें कि तालियाना में मृतक मांगीलाल साले हीराराम की शादी में शामिल होने के लिए आया हुआ था। बुधवार को शादी की बैठक के बाद लेट हो जाने के चलते दूसरे दिन घर जाने वाला था, लेकिन ऑटो रिक्शा ने उनका जीवन छीन लिया। ऑटो रिक्शा को किया जब्त। एएसआई नरेंद्र ने बताया कि मृतक युवक के साले हीराराम की रिपोर्ट पर मामला दर्ज कर लिया है। वहीं सूचना पर पुलिस ने मौके पर पहुंचकर ऑटो रिक्शा चालक युवक को थाने लाया गया। वहीं ऑटो रिक्शा को जब्त कर लिया गया है। वहीं मामले को लेकर पुलिस अनुसंधान कर रही है।